आज हम सीखेंगे परिमेय संख्याओं की संख्या रेखा पर तुलना। जब संख्याओं की बात आती है तो हमें कई बार बड़ी या छोटी संख्या पहचानना आवश्यक हो जाता है। जैसे राहुल, रोहित और मोहित का घर एक ही रेखा में है। अगर राहुल के घर से रोहित के घर की दूरी पाँच बटे आठ किलोमीटर है और मोहित के घर की दूरी तीन बटे आठ किलोमीटर है तो राहुल के घर से किसका घर सबसे पास में है, यह पता करने के लिए हमें पाँच बटे आठ किलोमीटर और तीन बटे आठ किलोमीटर की तुलना करना आवश्यक है। यही नहीं, बल्कि वस्तुओं के वजन की तुलना, ऊंचाइयों की तुलना इत्यादि। तो चलिए जानते हैं दो परिमेय संख्याओं यानी Rational numbers की तुलना यानी कंपैरिजन कैसे करते हैं। हम संख्या रेखा पर परिमेय संख्याओं की तुलना आसानी से कर सकते हैं। संख्या रेखा पर दाईं ओर संख्याओं का मान बढ़ता है, जबकि बाईं ओर संख्याओं का मान घटता है। चलिए आठ बटे दस और नौ बटे पंद्रह की तुलना करते हैं। जैसा कि हम देख सकते हैं, दोनों संख्याएं p बटे q रूप में है, जहां दोनों के अंश और हर पूर्णांक है और किसी भी संख्या का हर शून्य नहीं है, इसलिए ये दोनों परिमेय संख्याएं हैं। इनकी तुलना करने के लिए पहले हम इन्हें संख्या रेखा पर अंकित करेंगे। क्या आप बता सकते हैं आठ बटे दस का स्थान संख्या रेखा पर कौन से दो पूर्णांकों के बीच आएगा? सोचिए सोचिए। बिल्कुल सही, चूंकि आठ बटे दस का अंश आठ हर दस से छोटा है, इसलिए आठ बटे दस का स्थान संख्या रेखा पर शून्य और एक के बीच है। आठ बटे दस का ठीक स्थान ज्ञात करने के लिए हम शून्य से एक की दूरी के दस बराबर भाग करेंगे और इनमें से आठ भाग लेकर आठ बटे दस अंकित करेंगे। इसी तरह नौ बटे पंद्रह का अंश नौ भी हर पंद्रह से छोटा है, इसलिए नौ बटे पंद्रह का स्थान भी शून्य से एक के बीच आएगा। इसका स्थान ज्ञात करने के लिए हम शून्य से एक की दूरी के पंद्रह बराबर भाग करेंगे और इनमें से नौ भाग लेकर नौ बटे पंद्रह व्यक्त करेंगे। अब हम देखते हैं कि आठ बटे दस नौ बटे पंद्रह के दाईं ओर है, इसलिए आठ बटे दस नौ बटे पंद्रह से बड़ा है। इसी तरह चलिए अब ऋण तीन बटे चार और ऋण सात बटे आठ की तुलना करें। चूंकि यहाँ दोनों ऋणात्मक परिमेय संख्याएं यानी निगेटिव Rational numbers है, इसलिए इनका स्थान संख्या रेखा पर शून्य के बाईं ओर है। चूंकि दोनों संख्याओं में अंश हर से छोटा है, इसलिए हम यह भी कह सकते हैं कि इनका स्थान संख्या रेखा पर शून्य और ऋण एक के बीच आएगा। ऋण तीन बटे चार का स्थान शून्य से ऋण एक की दूरी को चार बराबर भागों में विभाजित कर इनमें से तीन भाग लेकर दर्शाया जा सकता है।
इसी तरह ऋण सात बटे आठ का स्थान शून्य और ऋण एक की दूरी को आठ बराबर भागों में विभाजित कर इनमें से सात भाग लेकर दर्शाया जा सकता है। इनके स्थानों को देखकर पता कीजिए कौन सी संख्या बड़ी है और कौन सी संख्या छोटी। सोचिए सोचिए। बिल्कुल सही। इनके स्थानों को देखकर यह ज्ञात होता है कि ऋण तीन बटे चार ऋण सात बटे आठ के दाईं ओर है, इसलिए ऋण तीन बटे चार ऋण सात बटे आठ से बड़ी परिमेय संख्या है। इसी तरह चलिए अब चार बटे पाँच और ऋण तीन बटे सात की तुलना करें। यहाँ चार बटे पाँच एक धनात्मक परिमेय संख्या है और ऋण तीन बटे सात एक ऋणात्मक परिमेय संख्या है। इनकी तुलना करने के लिए हम इन संख्याओं को संख्या रेखा पर निरूपित करेंगे। चार बटे पाँच को हम इस प्रकार निरूपित कर सकते हैं और ऋण तीन बटे सात को इस प्रकार निरूपित कर सकते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं, चार बटे पाँच ऋण तीन बटे सात के दाईं ओर है, इसलिए हम कह सकते हैं कि चार बटे पाँच ऋण तीन बटे सात से बड़ी परिमेय संख्या है। इससे अब आपकी परिमेय संख्याओं की तुलना संख्या रेखा पर करने की समझ बन गई होगी। आज हमने सीखी परिमेय संख्याओं की संख्या रेखा पर तुलना। अगले वीडियो में हम सीखेंगे परिमेय संख्याओं की संख्या रेखा के बिना तुलना।